हेलो हाय एवरीबॉडी, कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Gaon Ki Rasoi में। और आज मैं जा रही हूँ अपने खेत में और आप सभी को मैं अपना खेत का देखिए व्यू दिखा देती हूँ। पूरी हरियाली छाई हुई है खेत में। अभी यहाँ पे गेहूँ लगा हुआ था, कट चुका है और बरसात होने की वजह से देखिए पूरी मिट्टी जो खेत की है गीली हो चुकी है। तो अब हम खेत में चल रहे हैं और यहाँ पे कुछ सब्जियाँ बोई हुई हैं, उनको मैं आपको दिखाऊंगी। और ये देखिए यहाँ पे हमारा आम का पेड़ है, इस पर बहुत बड़े बड़े आम फरे हुए हैं, लगे हुए हैं आम। कुछ दिनों में ये पक जाएंगे। और यहाँ पे झूला भी डाला है हम लोगों ने, तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। और ये देखिए मेरे पति देव जी और सासू माँ जा रहे हैं, आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ सब्जियाँ बोई हुई हैं, तो ये मेरी सासू माँ हैं और आगे मेरे पति देव जी खड़े हुए हैं। तो अभी देखा जा रहा है कि यहाँ से हम क्या-क्या सब्जियाँ खेत में से लेके जाएंगे घर पे। तो ये देखिए खेत में रात में बरसात हुई थी तो यहाँ पे पानी लगा हुआ है, थोड़ा बहुत सूख गया था, दोपहर में धूप हुई थी तो मिट्टी थोड़ी सी कड़क हो गई है। और ये देखिए इस तरह के घास वगैरह लगे हुए हैं दीवार पे, तो पति देव जी हमारे साफ़ कर रहे हैं इन घास को। अब आगे बढ़ लेते हैं तो यहाँ पे देखिए कटहल, इस साल हमारे पेड़ पे बहुत सारे कटहल आए हुए हैं। तो यहाँ पे मम्मी यानी कि सासू माँ मेरी हैं, तो यहाँ पे कटहल कट करेंगी। गांव में किसी को देना था तो इसलिए यहाँ पे मम्मी जो है कटहल कट कर रही हैं। तो इसमें से पहले चेक कर लेंगे, उसके बाद ही कट करना है। तो यहाँ पे देखिए पांच यहाँ पे टोटल कटहल थे, जिनमें से दो कट हो चुके हैं और यहाँ पे भी तीन बाकी हैं। यहाँ पे देखिए इस तरह के थोड़े से फंगस लगे हुए हैं, तो मम्मी इसको काट के साइड कर देंगी, इसको फेंक देंगी ताकि जो कटहल है उसमें फंगस ना लगे। अभी इनमें से ये देखिए चेक कर लेते हैं कि कौन सा काटने लायक है, उसको काट लेंगे। तो ये वाला देखिए इसको बाद में कट करेंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा ये नरम सा लग रहा है तो इसको चेक कर लिया, इसको नहीं कट करेंगे, ये वाला कट करेंगे जो थोड़ा सा बड़ा है और अच्छा है, क्योंकि दूसरों को देना है तो अच्छा ही दें, देंगे। और यहाँ पे देखिए कट करने के बाद इसमें से इस तरह से वाइट कलर का जो है लासे की तरह, मतलब गोंद की तरह इसमें से दूध निकलता है। अब इसको हमें ढक देना है ताकि किसी की नज़र ना पड़े। और उसके बाद यहाँ पे देखिए खेत में तोरी बोई हुई है, तो इसमें से मम्मी तोरी भी निकाल लेंगी। ये देखिए चेक कर लेंगी कि कौन सी जो तोरी है तोड़ने लायक है। तो इसमें से यहाँ से हमें क्या करना है, तोरी भी निकाल लेना है, इस तरह से चेक कर लेना है। ये देखिए तो इस तरह से हम खेत में से तोरी निकाल लेंगे।
तो अभी फ्रेंड्स तोरी निकालने के बाद यहाँ पे देखिए खेत में ककड़ी बोई हुई है। अभी बारिश हुआ था तो बारिश की वजह से खेत में पानी लग गया और जो ककड़ियाँ थी दो चार वो भी ख़राब हो चुकी हैं। तो थोड़े बहुत जो ककड़ी हैं वो मम्मी ने निकाल लिए हैं, बाकी जो छोटे थे उसको छोड़ दिए हैं। और यहाँ पे पति देव जी भी हमारे देखिए तोरी निकाल रहे हैं खेत में से। और यहाँ पे देखिए इसको फूट बोला जाता है, तो बारिश की वजह से देखिए ये इसी में सड़ गया है, तो इसको हम साइड कर देंगे। ये देखिए ख़राब हो चुका है, इसमें खेत में ही पड़ा था, पत्तों के बीच में था तो दिखाई नहीं दिया था, और बारिश आ गई तो ये फूट गया, इसको फूट बोला जाता है। और ये देखिए दूसरा वाला है, तो अभी ये देखिए पका नहीं है, जब ये पक पक जाता है तो ये फूटता है, फिर खाया जाता है, तो बहुत ही मीठा लगता है ये। तो अभी ये स्मॉल है, यानी कि छोटा है, ग्रीन में अभी हरा है, तो इसको अभी तोड़ेंगे नहीं, साइड कर देंगे दूसरे वाले से ताकि ये ख़राब ना हो। जब ये पक जाएगा तो इसको यानी फूट जाएगा तो इसको खेत से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे अभी ये देखिए दूसरा वाला भी है इस साइड, ये भी अभी कच्चा ही है, ये देखिए पका नहीं है, जब ये पक जाएगा तब इसको खेत में से निकाल के ले लेंगे। तो इसको अभी हम ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो हमने यहाँ पे कटहल भी कट कर लिए, तोरी भी हमने तोड़ लिए हैं। इसके बाद हम बीन्स यहाँ पे तोड़ लेंगे खेत में। इसको गांव में बोड़ा बोला जाता है, ये देखिए इस तरह का है। तो हम बोड़ा भी तोड़ लेंगे। इस साल जो बोड़े की खेती है बहुत ही अच्छी आई है, बहुत ही अच्छा बोड़ा भी लगा है। तो इसमें से हमें बोड़े को भी तोड़ लेना है। ये देखिए अभी यहाँ पे बरसात हुई थी तो इसकी वजह से ये और ज़्यादा अच्छी तरह से बोड़ा तैयार हो गया है। तो इसमें से हम तोड़ लेंगे जितना हमें ज़रूरत है, यानी कि जो बोड़ा जो है थोड़ा मोटा हो जाता है तो उसे तोड़ लिया जाता है, क्योंकि फिर वो ख़राब हो जाता है, उसमें बीज जो है मोटे हो जाते हैं बीन्स के। तो यहाँ पे जो तैयार हो गया है बोड़ा उसको हम तोड़ लेंगे। तो मम्मी और मैं दोनों मिलके यहाँ पे हम बोड़े को तोड़ रहे हैं। तो अभी हमने बोड़े तोड़ लिए हैं और यहाँ पे देखिए मम्मी और मेरी दोनों की मटर गश्ती चल रही है। <laughs> दोनों मजाक कर रहे हैं एक दूसरे से। तो हमने जितना हमें ज़रूरत थी बोड़े की हमने खेतों में से अपने तोड़ लिए हैं और अब आगे बढ़ेंगे। तो अब यहाँ पे देखिए टमाटर लगे हुए थे, तो इसमें से मम्मी टमाटर तोड़ रही हैं। अभी टमाटर का जो सीज़न है ख़त्म हो चुका है, क्योंकि पहले ही बोए थे मम्मी ने तो उसमें से बहुत टमाटर निकले थे। अब बरसात हो गई है तो ये देखिए इसकी वजह से जो पौधे हैं टमाटर के वो ख़राब हो रहे हैं। तो थोड़े बहुत जो टमाटर बचे हुए हैं उनको हमें इस तरह से देखिए निकाल लेना है। ये देखिए एक टमाटर मुझे मिल गया है, बहुत ही अच्छा है ये टमाटर।
तो थोड़े बहुत ही टमाटर निकलेंगे क्योंकि बाकी जो टमाटर थे पहले ही हमारे बहुत टमाटर निकल चुके थे खेती में से। अब यहाँ पे बरसात होने की वजह से देखिए पानी खेत में लगा है तो टमाटर ख़राब हो रहे हैं। तो इसमें से हम बीन बीन के देखिए इस तरह से जो है टमाटर देख के अच्छे वाले टमाटर को हम बीन लेंगे और तोड़ लेंगे। इसके बाद अब यहाँ पे देखिए मम्मी ने गोल वाले मिर्ची लगाए हैं खेतों में, तो इसको यहाँ से मम्मी भी तोड़ रही हैं, मिर्ची को तोड़ लेंगे। देखिए गोल वाले मिर्ची हैं, बहुत ही तीखे होते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मम्मी इनको तोड़ ले रही हैं। तो ये देखिए मम्मी आपको नज़दीक से दिखा रही हैं कि ये मिर्ची इस तरह का होता है, बहुत ही तीखा होता है, बहुत ज़्यादा। अब यहाँ पे देखिए इतनी सारी सब्जियाँ जो हैं हमारी इकट्ठी हो चुकी हैं, पतिदेव जी अपने हाथ में ले लिए हैं। अब इन सब्जियों को हम नल पे ले जाके अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे, धो देंगे। तो यहाँ पे देखिए मम्मी धो रही हैं इन सब्जियों को। तो अच्छी तरह से पानी डाल के इन सभी सब्जियों को क्लीन कर लेना है। आप भी अपने घर में सब्जियाँ जो भी लाते हैं बाहर से या खेत में से, उनको अच्छी तरह से पानी से वॉश करके उसका इस्तेमाल करिए, क्योंकि अभी बरसात भी चल रहा है, ऊपर से महामारी भी चल रही है। तो आप जिन सब्जियों का भी इस्तेमाल कर रहे हैं उनको अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए, उसी के बाद ही उन सब्जियों का इस्तेमाल करिए अपने घर में और सेफ़ रहिए। और ये देखिए सारी सब्जियाँ हमारी धुल चुकी हैं, अब मम्मी इनको घर में ले जा रही हैं। अब शाम के टाइम पे इनमें से जो सब्जियाँ पसंद आएगी वही सब्जी कटेगी और खाने में बनेगी। तो यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करिए Gaon Ki Rasoi को। Thank you for watching.